आजकल एक सवाल जो मेंबर्स की तरफ से सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो सवाल ये है कि Executive Block में डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। चूँकि नाइन्थ जनवरी 2023 को Executive Block की प्रॉपर जो पहले लैंड के थ्रू से इशूज़ थे उनको क्लियर किया गया था। 2700 कनाल न्यू लैंड ऐड की गई थी एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में। एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन जो कॉमनली पूछे जाने वाला सवाल है नंबर वन के एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। जिन मेंबर्स के वहाँ पे प्लॉट थे, जिनको ऑलरेडी बैलेटिंग में प्लॉट वहाँ पे एलोकेट हो चुके हैं, उन मेंबर्स के उनकी पोजीशन के बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है नंबर वन। नंबर टू के एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन और एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू क्या एक ही डिस्ट्रिक्ट है या दोनों सेपरेट डिस्ट्रिक्ट हैं, इस हवाले से क्वेश्चन आते हैं मेंबर्स की तरफ से। तो आज इस वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा दो टॉपिक। नंबर वन कि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में जो इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस है वो क्या है, और नंबर टू के एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू जो है उसकी लोकेशन क्या होगी और एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू में बैलेटिंग कब तक होगी, जो मेंबर को वहाँ पे प्लॉट एलोकेट कब तक होंगे, इस सारे सवाल पूछा जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन की। एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है कि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन की जो इनिशियल पार्ट है तकरीबन ट्वेंटी सेवन हंड्रेड कनाल का, जिसमें ब्लॉक बी है, ब्लॉक सी है, ब्लॉक डी है, राइट साइड से ब्लॉक ई है, फिर ब्लॉक एफ है, ब्लॉक जी है। इन ब्लॉक के डेवलपमेंट का ब्राउनिंग का बहुत तेज़ी से काम किया जा रहा है। और दूसरी बड़ी बात जो एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, यानी अगर आप एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन के वेस्ट साइड पे देखें तो आपको लेक व्यू कमर्शियल जो है उनकी डेवलपमेंट काफ़ी तेज़ी से नज़र आती है, जो सोसाइटी ने तकरीबन दो से ढाई माह पहले लॉन्च किए थे और उसका सोसाइटी की तरफ से आज की डेट में पोजेशन भी ऑफर किया जा चुका है कि जिन मेंबर्स के वहाँ पर प्लॉट हैं, जिन्होंने ट्वेंटी परसेंट पे करके अपने प्लॉट की लोकेशन चूजिंग की थी, वो अपने प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट कर सकते हैं। ये हालांकि एक अच्छी प्राइस पे ऑफर किए गए थे, थ्री पॉइंट टू फाइव करोड़ का था इसमें आठ मरला और वन पॉइंट नाइन फाइव करोड़ का इसमें था चार मरला। लेकिन सबसे अच्छी बात यह कि दो साल के पेमेंट प्लान के बावजूद आपको जो पोजीशन है वो डे वन ही ऑफर हो गया, तो आप उसको इंतहाई अच्छे तरीके से उसका एडवांटेज लेके कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट पे। क्योंकि गोल्फ कोर्स फेसिंग है तो गोल्फ कोर्स फेसिंग जो भी प्रॉपर्टी होती है डेफिनेटली उसकी वर्थ आम मार्केट की वर्थ से ज़्यादा होती है। जिस तरह आम आप कह लेंगे अपार्टमेंट्स होते हैं उनकी वर्थ होगी तकरीबन आज की डेट में तेरह से चौदह हज़ार रुपया पर स्क्वायर फीट, और गोल्फ कोर्स फेसिंग जो एरिया होगा या ग्रीनरी फेसिंग जो एरिया होगा उसका रेट जो होगा तकरीबन होगा बीस से बाईस हज़ार पर स्क्वायर फीट। ये आज कॉमन प्रैक्टिस है इस्लामाबाद पिंडी के डोमेन में। तो इसी तरह यहाँ भी इस मेंबर्स को जिनके जहाँ प्लॉट्स हैं एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन के बिल्कुल ऑपोजिट लेक व्यू कमर्शियल में, उनका इसका एडवांटेज होगा। अब बात करें एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन की ओवरऑल जो रॉ लैंड है उसकी डेवलपमेंट की, तो उसमें ऐसा जब आपको स्ट्रीट्स की कटिंग अभी नज़र नहीं आती, आपको सर जो मेन बुलेवर्ड है, जो आर वन रोड है, जो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बी और सामने जो लेक व्यू कमर्शियल है उसको डिवाइड करता हुआ आगे की तरफ जाता है, जो ब्लॉक सी और ब्लॉक ई को डिवाइड करता है, उस रोड के अभी तक जो डेवलपमेंट है वो आगे एंड तक ली गई है। ये मैंने फुटेज काफ़ी हाइट से, काफ़ी एलिवेटेड एरिया से रिकॉर्ड की है, तो आपको शायद इमेजेस जो हैं उतनी क्लियर, इतनी डिस्टेंस नज़र आ रही हूँ, लेकिन रूटीन में ये जो एरिया बनता है सारा आपका मेन बुलेवर्ड उसके एंड तक नहीं, लेकिन तकरीबन आप कह लें ब्लॉक डी तक इसकी प्रॉपर जो है लेआउट प्लान क्लियर हो जाता है कि यहाँ पर डेवलपमेंट अभी होने जा रही है। मजीद जो डेवलपमेंट होगी एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में मैं आपको टाइम टाइम बताता रहूँगा। फिलहाल गूगल अर्थ लोकेशन पर देखते हैं कि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन का जो एरिया होता है जिसमें भी डेवलपमेंट हो रही है वो प्रीमिसेस कौन सी हैं। इस वक्त हम स्क्रीन पे Capital Smart City का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो Executive Block की एग्जैक्ट लोकेशन बनती है एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन की, वो ये वाली लोकेशन बनती है।
अब Executive District 1 की लोकेशन जो ओवरऑल इन जनरल देखें, अगर बात करें तो लोकेशन मुझे पर्सनली तौर पे बहुत पसंद है। मैं अक्सर मेंबर से भी बात करता हूँ और वीडियो में चीज़ एक्नॉलेज करता हूँ कि Executive Block की लोकेशन की जो लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड लैंड है, अच्छी लैंड है। तो यहाँ पे जो कटिंग वाला काम है वो ज़्यादा होगा और फिलिंग वाला काम कम होगा। जैसे हम ओवरसीज़ की बात करें सेंट्रल की, तो ओवरसीज़ में ये वाला पार्ट सारा का सारा फिलिंग में आता है। इसके अलावा यहाँ पे एफ ब्लॉक में कुछ पार्ट है जो फिलिंग में आता है, डॉक्टर एनक्लेव पर भी इस तरफ कुछ पार्ट है जो फिलिंग में आता है, लेकिन वो तो सर्टन बात की बात है। Executive Block में फिलिंग का रेशियो कम होगा और इसमें कटिंग का रेशियो ज़्यादा होगा। अब बात करते हैं Executive Block का टोटल डिस्ट्रिक्ट। पहले ये मैं ये करते हैं कि Executive Block का टोटल 1 का टोटल डिस्ट्रिक्ट जो एरिया बनता है कितना बनता है। उसके बाद सेकंड पॉइंट हम ये मेजर करेंगे कि Executive Block की जो क्लेम लैंड है तकरीबन 7 स्ट्रीट्स और 7 लेन्स जो बी ब्लॉक है, ये वाला जो ब्लॉक बनता है आपका, इसमें सोसाइटी की तरफ से ऑलरेडी प्रिक्योर्ड है। मैं बल्कि इस मास्टर प्लान को ऑफ करता हूँ, सिर्फ Executive Block ऑन कर लेता हूँ। Executive Block के मास्टर प्लान पे स्पेसिफिकली ये जो एरिया बनता है Executive District 1 का, उसमें बी ब्लॉक तो ऑलरेडी सारा डेवलप्ड है। ये इसमें 7 स्ट्रीट्स और 7 लेन्स ऐसी हैं जो डेवलप्ड हैं, बाकी नॉन डेवलप्ड हैं। इसका एरिया, एरिया जो बनता है पूरे ब्लॉक का, अगर हम मेजर करें तो तकरीबन 400 कनाल प्लस माइनस का इसका एरिया था, जो मैंने लास्ट टाइम मेजर किया था, लेकिन हम दोबारा मेजर कर लेते हैं। अप्रॉक्सीमेट एरिया जो बनता है तकरीबन 56 एकर्स, 56 मल्टीप्लाई बाय अगर आप कर लें 8 तो आपके पास नंबर आ जाएगा जो कनाल में बनता है। ये मैं अगर प्रिसाइसली जाऊँ तो तकरीबन ये बनता है 400 कनाल के आसपास ये नंबर। अब 400 कनाल के आसपास बी ब्लॉक है, जिसमें से तकरीबन 200 कनाल पहले डेवलप था और 200 कनाल अभी नॉन डेवलप्ड है। अगर मैं यहाँ से बात करूँ 200 कनाल नॉन डेवलप की, तो ये वाला एरिया जो आपको पहले नज़र आ रहा है, ये इसमें 7 स्ट्रीट्स और 7 लेन्स ऐसी हैं जो डेवलप्ड हैं पहले, और इसमें 7 तकरीबन अब जो नॉन डेवलप्ड एरिया है वो मेजर कर लेते हैं। यानी कि ये वाला जो पार्ट बनता है जहाँ विलास बन रही है, ये वाला पार्ट डेवलप था कुछ यहाँ तक, और उसके बाद आगे सारा एरिया नॉन डेवलप्ड है। लेकिन टोटल 400 में से कह लें तकरीबन 250 कनाल पहले डेवलप था और तकरीबन 150 कनाल Executive Block B का भी एरिया भी नॉन डेवलप था। अब अगर बात करें ओवरऑल Executive District 1 के, Executive District 1 में कितना एरिया है, टोटल रकबा कितना जो डेवलप हुआ है, उसके बाद आपको इंशाल्लाह बाकी इसमें Executive Block की कंपैरिजन बता दूंगा कि ओवरऑल Executive Block में आप कब तक एक्सपेक्ट करते हैं कि रिमेनिंग लैंड जो सोसाइटी के पास प्रिक्योर हो जाएगी और रिमेनिंग लैंड के साथ साथ सोसाइटी उसकी डेवलपमेंट मुकम्मल कर देगी। अभी इनिशियली टोटल रकबा जो Executive Block का बनता था, जो मैंने लास्ट टाइम मेजर किया था, वो बनता था तकरीबन 5780 कनाल के आसपास एरिया था, लेकिन हम दोबारा मेजर कर लेते हैं। ये मैंने प्राइस, अ, जो मास्टर प्लान है ये मैंने बहुत प्रिसाइसली रखा हुआ है गूगल अर्थ लोकेशन पे कि आप एक प्लॉट टू प्लॉट मैच कर सकते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, यहाँ ये मस्जिद नज़र आ रही है आपको नीचे, तो Executive Block में राइट इसी पॉइंट के ऊपर मस्जिद है, यानी कि जो रेड बॉक्स आपको नज़र आ रहा है इसी रेड बॉक्स के नीचे मस्जिद है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इसमें जो, अ, कह लें कि रेशो है, अ, गलती की, वो तकरीबन 4 से 5% का मार्जिन है, लेकिन वैसे ओवरऑल मैंने काफ़ी ज़्यादा प्रिसाइसली काफ़ी वर्किंग करके इस मैप को इस पर पोस्ट किया। अब Executive Block की जी बात करते हैं तो ओवरऑल की टोटल लैंड बनती कितनी है जिस पे डेवलपमेंट हो तो पूरा Executive 1 डेवलप काउंट कहलाएगा, वो मेजर करते हैं। इसमें अगर मेजर करें तो आपकी ये Executive Block की स्टार्टिंग पॉइंट है Executive Block B का। इस पॉइंट से अगर आप नीचे की तरफ आते हैं इस तरफ, तो ये जिन्ना एवेन्यू, इस पर आगे लेफ्ट साइड मूव करते हैं तो आपका ये Executive Block ई का पार्ट बनता है। फिर आगे वाली साइड भी यहाँ मूव करते हैं इस तरफ, तो ये सारी की सारी प्रीमिसेस, मैं बीच में ये मंदवाल का एरिया भी बीच में ले आता हूँ, बल्कि नहीं इसको भी आउट कर देते हैं बीच में से, जैसे आपने पहले वो लेक व्यू कमर्शियल का एरिया आउट किया था। अच्छा, ये आबादी Executive Block के अंदर आती है, मंदवाल की आबादी। मैं मैप पे ज़रा हाईलाइट कर दूँ, ये आबादी जो है सोसाइटी के मैप के अंदर है, यानी इसके सराउंडिंग में प्लॉट्स होंगे, बाकी जो प्लॉट्स होंगे वो आगे जाके होंगे। तो ये हो गया एग्जीक्यूटिव वन का इस तरफ का एरिया, ये ब्लॉक एच। हम रिवर्स जाते हैं, मैं सिर्फ बाउंड्री लाइन ब्लॉक के मेयर कर रहा हूँ ताकि आपको मैं अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाऊँगा Executive Block की टोटल लैंड सोसाइटी के पास कितनी है और सोसाइटी उसमें से डेवलप कितनी कर चुकी है और कितना ब्लॉक हो, कितनी लैंड हो तो सोसाइटी उसको हंड्रेड परसेंट डिलीवर करने की पोजीशन में है। ये भी हम वीडियो में आगे जाकर डिस्कस कर लेंगे, लेकिन अभी फॉर द टाइमिंग सोसाइटी को तकरीबन सिक्स सिक्सटी सेवन एकर्स लैंड चाहिए जो अगर तो Executive Block की जो डेवलपमेंट है वो मुकम्मल काउंट होती है। मैं मास्टर प्लान को थोड़ा लाइट कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। अब ये बनता है टोटल Executive Block की लैंड जो भी आप अपने मैप पे अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब Executive Block की टोटल लैंड देखी जाए तो फिफ्टी इसमें नंबर बनता है सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सेवन एकर्स, यानी six six seven multiply by eight is equal to society को जो लैंड चाहिए डेवलपमेंट के लिए अराउंड पाँच हज़ार तीन सौ छत्तीस कनाल ज़मीन चाहिए जब पूरा executive district one develop consider होगा, otherwise executive district one develop consider नहीं होगा। तो अभी सोसाइटी के पास जो प्रोक्योरमेंट हुई है लैंड की तकरीबन चार सौ कनाल के आसपास सोसाइटी के पास पहले प्रोक्योरमेंट थी, बी ब्लॉक की ढाई सौ कनाल की प्रोक्योरमेंट थी, तो लेकिन हम उसको काउंट चार सौ कनाल करते हैं क्योंकि अभी रिमेनिंग प्रोक्योरमेंट ऐड हो गई है। तो ढाई सौ कनाल अगर तब पहले वाली माइनस करें तो बनता है आपके पीछे पाँच हज़ार छियासी कनाल। तकरीबन इसमें से ट्वेंटी सेवन हंड्रेड कनाल सोसाइटी के पास न्यू लैंड प्रोक्योर हुई है। तो अभी भी मेरे ख्याल में Executive Block में तेईस सौ छियासी कनाल की लिटिगेशन मौजूद है। ये मेरी एक्सपेक्टेशन है क्योंकि as of twelfth of February twenty twenty two, twenty twenty three sorry, अगर आज की डेट तक देखें बारह फरवरी दो हज़ार तेईस तक, तो Executive Block में जो डेवलपमेंट आपने साइट पे देखी है वो मोस्ट अपडेटेड फुटेज है डेवलपमेंट की। इससे ज़्यादा अपडेटेड फुटेज आपको लाइव नहीं मिल सकती क्योंकि ये आज के दिन की फुटेज है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो Executive Block को कंपैरिजन किया जाए तो आउट ऑफ हंड्रेड परसेंट तकरीबन आप कह लें कि अगर आपकी फिफ्टी परसेंट डिलीवरेंस हो जाए तो Executive Block ये नई लैंड ऐड करके अराउंड फिफ्टी परसेंट के आसपास डिलीवर आ रही है वन की। अभी भी फिफ्टी परसेंट ऐसा एरिया है Executive District वन का जिसकी लैंड पे भी डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं हुई। डेफिनेटली ये बात मुझे आइडिया नहीं है कि सोसाइटी के पास वो प्रिक्योर्ड है कि नहीं प्रिक्योर्ड, बट मैं आपको वो चीज़ बता सकता हूँ जो एक्चुअली मैं साइट पर विटनेस कर सकता हूँ। तो आज की डेट में जो मैं रिसेंटली साइट पर विजिट करके आया हूँ, तो आज की डेट में एग्जीक्यूटिव वन में इस वाले एरिया में डेवलपमेंट हो रही है। अब आप गूगल अर्थ में मेजर करते हैं। अच्छा, ये एग्जीक्यूटिव का ओवरऑल एरिया बनता है, ये आपको सारी जो प्रीमिसेस नजर आ रही हैं। अगर सैटेलाइट इमेजेस अपडेटेड देखें, अभी अपडेटेड तो खैर नहीं है इस पर गूगल पे, लेकिन फिर भी आपको दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू की फुटेजेस मिल जाती हैं यहाँ पे जो अपडेटेड हैं। अभी मेरे ख्याल में बाकी रिमेनिंग फुटेज अपडेट जो है वो वेबसाइट पे नहीं आई। तो Executive Block में ये वाला जो प्रीमिसेस बनती हैं और ये वाली जो प्रीमिसेस बनती हैं, ये सारा एरिया जो आपको नज़र आ रहा है, बल्कि नहीं, ये साइड पे अपडेटेड फुटेज है कि ये वाला जो एरिया है ये रिसेंटली, ये फरवरी की फुटेज ही है, क्योंकि ये वाला एरिया पहले डेवलप, ये जो रोड आपको नज़र आ रहा है लेक व्यू कमर्शियल का, ये रोड पहले एग्जिस्ट नहीं करता था, आज एग्जिस्ट करता है। तो डेफिनेटली ये साइट की लेटेस्ट अपडेटेड इमेज है फरवरी 2023 की। खैर इन एनी केस अब आगे चलते हैं Executive Block की नई लैंड कौन सी ऐड हुई है। अब नई लैंड अगर कंपैरिजन करें हम कि नई लैंड को मेजर करें जो सोसाइटी का क्लेम है एंड ओवरऑल हम इन जनरल देखते हैं कि जहाँ पे ब्राउनिंग हो चुकी है उस पार्ट को, तो उस लैंड के मुताबिक सोसाइटी के पास अभी जो न्यू पैच ऐड हुआ है लैंड का, हम सिर्फ, मैं सिर्फ ब्राउनिंग वाले पार्ट को कंसिडर कर रहा हूँ, मैं इसमें नंबर्स गेम पे काउंट नहीं कर रहा कि कितना रजिस्ट्री कितना इंतकाल हुए हैं, मैं उस काम पे अभी तक नहीं जा रहा। सिर्फ मैं देख रहा हूँ कि फिजिकली जो मैं ब्राउनिंग विटनेस कर सकता हूँ Capital Smart City की साइड पे एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट की, वो ब्राउनिंग कितनी हुई है। अब राइट साइड भी सारा एरिया देखें तो ये जो पहाड़ियाँ आपको नज़र आ रही हैं सारा एरिया ब्राउन हुआ है Executive Block का। तो Executive Block में न्यू लैंड जो ऐड हुई तकरीबन 77 एकर्स है, 59 एकर्स पहले थी बी ब्लॉक में और 79 एकर्स ऐड और 79 ट्रेड कर लें तकरीबन 632 कनाल बनती है। 2700 कनाल क्लेम किया जा रहा है, तो मे बी जो रिमेनिंग 2700 में से, अ, जो कनाल ज़मीन बनती है वो आपकी बी दो हज़ार जो छियासठ कनाल है, अठासठ कनाल है, वो आगे कहीं हो, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग इस लैंड की ब्राउनिंग हो रही है जिसका तकरीबन 700 एकड़ आप राउंड ऑफ कर लें कि सात सौ एक, सात सौ, अ, कनाल ज़मीन ये है और 400 कनाल बी ब्लॉक थी। ये एग्जीक्यूटिव 1 की आज की 12 फरवरी 2023 की मोस्ट अपडेटेड न्यूज़ है कि इस वक्त Executive Block में यहाँ तक डेवलपमेंट हो गई है। आगे जब इसमें डेवलपमेंट एक्सटेंड होगी तो इंशाल्लाह मैं आगे जाके वो भी एक्सप्लेन कर दूंगा। अब इसी, अ, मैं वीडियो में आगे पॉइंट ऐड करता हूँ जो मैंने स्टार्ट में वीडियो में बात की थी कि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट 2 और 1 की। Executive डिस्ट्रिक्ट 2 बिल्कुल सेपरेट है। अभी इसके बारे में सोसाइटी ने स्पेसिफिकली ना लोकेशन का अनाउंसमेंट की है कि ये लोकेशन होगी, ना इसमें कोई बैलेटिंग की डेट दी है। एग्जीक्यूटिव 1 और एग्जीक्यूटिव 2 दो सेपरेट एंटिटीज़ हैं, दोनों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है। एग्जीक्यूटिव 1 बिल्कुल सेपरेट है और एग्जीक्यूटिव 2 आपस में बिल्कुल सेपरेट है। अगर आपकी बुकिंग जो थी चार पाँच मरला प्लॉट की चौबीस लाख पंद्रह हज़ार की थी तो आपका एग्जीक्यूटिव 2 में आएगा। अगर आपकी, अ, सात मरला की बुकिंग साढ़े इकतीस लाख की थी, दस मरला की बुकिंग साढ़े इकतालीस लाख की थी और आपकी बारह मरला की बुकिंग पैंतालीस लाख सत्तर हज़ार की थी, यानी forty five lakh seventy seven thousand की, और कनाल की बुकिंग आपकी जो थी वो बनती थी बासठ लाख दस हज़ार की और दो कनाल की बुकिंग एक करोड़ इक्कीस लाख उन्नीस हज़ार रुपये की बनती थी आपकी। तो आपकी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट 2 में आई अगर आपका Executive Block से प्लॉट मेंशनड है। ये उन मेंबर्स के लिए जो पूछते हैं कि एग्जीक्यूटिव 1 एग्जीक्यूटिव 2 अलग अलग होंगे या एक ही डिस्ट्रिक्ट होगा, तो उसके हवाले से मैंने आपको इसका आंसर भी कर दिया है। अब मैं आपको रिमेनिंग पार्ट जो एग्जीक्यूटिव डेवलप हुआ है आपको लेटेस्ट अपडेट फुटेज ऐड करता हूँ और उसके बाद मैं आगे आने वाले दिनों में इंशाल्लाह अब मैं ट्राई करूँगा वीकली नहीं तो बाई बाई मंथली, यानी कि हफ्ते महीने में दो दफ़ा मैं एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट की अपडेट दे दूँ, क्योंकि मेंबर्स ने पिछले पाँच साल में जो मुझसे सबसे ज़्यादा जिस डिस्ट्रिक्ट के हवाले से मेंबर्स के कंसर्न्स थे वो एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट था। तो मैं ट्राई करूँगा कि इसको प्रायोरिटी पे इसकी वीडियोस को सबसे पहले इसको अपडेट करूँ ताकि मेंबर्स को इस हवाले से इन्वेस्टमेंट में फॉलोअप मिल सके। बाकी डिस्ट्रिक्ट जो हैं, प्राइम डिस्ट्रिक्ट हो गया, ईस्ट डिस्ट्रिक्ट हो गया या सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट हो गया, उसके हवाले से आपको टाइम टाइम अपडेट मैं करता रहता हूँ, लेकिन एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट को अब मैं प्रायोरिटी पर रख के इस हवाले से आपको अपडेट करूँगा।
Again back to real time footage, जो Executive District 1 की मैंने बात की थी जिसमें तकरीबन 700 कनाल न्यू लैंड ऐड हुई है। क्लेम 2700 कनाल का था, लेकिन ऐड जो ब्राउनिंग लैंड पे ज़मीन पे हो रही है वो 700 कनाल की है। वो आप फुटेज लाइव ज़मीन पे देख सकते हैं। इसमें पार्शली ब्लॉक सी आता है और पार्शली ब्लॉक बी आता है, रिमेनिंग इसमें कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं आते। लेकिन एक्सटेंशन के बाद, यानी अगर 2700 कनाल का क्लेम अगर सही माना जाए तो एक्सटेंशन के बाद यहाँ पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बाकी जो डिस्ट्रिक्ट होंगे या Executive Block के बाकी सेक्टर्स होंगे उनकी डेवलपमेंट भी आपको काफ़ी रैपिडली नज़र आएगी। वो पीछे आपको Executive Block बी की जो लेन नंबर 7 और स्ट्रीट नंबर 7 तक विलास हैं वो नज़र आ रहे हैं और रिमेनिंग जो लेन से 7 से आगे का एरिया है बी ब्लॉक का वो अभी नॉन डेवलप्ड है और उस पर भी डेवलपमेंट होनी है। तो इस हवाले से आपको मैं इंशाल्लाह with the passage of time जब डेवलपमेंट की वीडियोस बनाऊंगा तो आपको उस हवाले से भी अपडेट करता रहूँगा। So viewers, this was it from today. अगर आपको Capital Smart City, Lahore Smart City में बुकिंग वाले से कुछ मालूमात चाहिए दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।